नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं rahasya ke paar और आज इस वीडियो में एक्सप्लेन करने जा रहे हैं दी वैम्पायर डायरीज का सीज़न 7 का एपिसोड नंबर 9। तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले एक रिकैप हो जाए। लास्ट एपिसोड में हमने देखा कि लिली सेल्वाटोर मर जाती है, जिससे कि Stefan बहुत ज्यादा दुखी था और डेमन को कोई फर्क नहीं पड़ता है। यही हम देखते हैं कि इस टाइम पर कैरोलिन प्रेग्नेंट है जेमिनाई ट्विंस के साथ और बहुत ही ज्यादा स्ट्रेस आउट हो चुकी है। और अब शुरू करते हैं एपिसोड नंबर 9 राइट now. तब तक के लिए वीडियो को जरूर लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, एम रखते हैं 500 लाइक्स का और शुरू करते हैं एपिसोड नंबर 9। हम पहला सीन देखते हैं शिकागो का 3 साल बाद का, जहां पर Stefan अपना सामान पैक कर रहा है और जल्दी में कहीं जाना चाह रहा है। तभी हम देखते हैं वहां पर वैलरी आ जाती है और बोलती है तुम कहां पर जा रहे हो, और तभी Stefan साफ कर देता है कि उसको जाना पड़ेगा, डेमन और कैरोलिन एक तरह से बंदी बनाए जा चुके हैं और उन दोनों को उसे बचाना है। और तभी हम देखते हैं वैलरी बोलती तुम मत जाओ, एक तरह से जाल है तुम्हें पकड़ने का। और तभी Stefan बोलता है और क्या ऑप्शन है मेरे पास, कोई ऑप्शन नहीं, मुझे जाना ही पड़ेगा, और वहां पे जाने के लिए तैयार हो जाता है। तभी हम देखते हैं वैलरी बोलती है मैं भी चलूंगी साथ, बट वो बोलता है नहीं तुम्हें नहीं जाना है और मैं मेरी वजह से तुम्हारी जान खतरे में नहीं डाल सकता। फिर दोनों किस करते हैं और उसके बाद वो बोलता है प्लीज क्या मैं तुम्हारी गाड़ी लेके जा सकता हूँ, क्योंकि मेरी गाड़ी तो मैंने खुद आग लगा दी थी और मेरे पास अभी गाड़ी नहीं है। तभी हम देखते हैं वो वैलरी की गाड़ी लेके सीधा मिस्टिक फॉल्स की तरफ बढ़ जाता है। अब फिर हम अगले सीन में देखते हैं कि लिली को दफनाने के लिए जा रहे हैं प्रेजेंट टाइम में, और वहीं पर हम देखते हैं सब लोग बहुत ही ज्यादा दुखी थे। और वहां पर हम देखते हैं कि इस मोमेंट पर मैरी नहीं आई थी और नोरा अकेली थी। वहीं पर हम देखते हैं नोरा, वैलरी, डेमन और Stefan थे। और इसी मोमेंट पे हम देखते हैं सबसे पहले नोरा आती है अपनी श्रद्धांजलि देने के लिए और कहती है कि मेरी मॉम मुझसे बहुत प्यार करती थी, बट जब उन्हें पता चला कि मैं अलग हूँ, साइफन करती हूँ लोगों का मैजिक, तो उन्होंने मुझे छोड़ दिया और आपने मुझे एक तरह से उतना प्यार दिया जितना मेरी माँ ने दिया था। तभी हम देखते हैं नेक्स्ट वैलरी आती है और बोलती है कि आपने मेरी बात पे यकीन किया और मेरी एक तरह से सपोर्ट की, उससे ज्यादा कोई भी नहीं कर सकता था। और तभी हम देखते हैं Stefan बोलता है भाई डेमन, लास्ट टाइम जब रियल में मरी थी हमारी मॉम तब भी तूने कुछ नहीं किया था, इस बार तो अच्छे वर्ड बोल सकता है उनके बारे में। और ये कहने को बोलता है हाँ दो दो बार मौका किसको मिलता है, मुझे। और ये कहने को हम देखते हैं उसकी कॉफिन पे हाथ रखता है और बोलता है लिली तू पहले भी एक बेकार माँ थी, अब भी एक बेकार माँ है। और तभी डेमन से Stefan को वैसे भी कोई उम्मीद नहीं थी, बट अब Stefan का दिमाग और खराब हो गया था। फिर हम देखते हैं कुछ दिन बीत जाते हैं, उसके बाद हम देखते हैं कैरोलिन एक तरह से क्रिसमस की पार्टी संभाल रही थी और लोगों को डोनेट करने के लिए एक तरह से चीजें कलेक्ट कर रही थी। वहीं पर हम देखते हैं उसके पास Stefan का फोन आता है और Stefan से बात करते हुए बोलती है कि मैं सब सही हूँ, तुम बताओ वहां पर क्या कर रहे हो और तुम एक तरह से सिक्योर्ड रहो, एक थोड़ा सेफ रहो, क्योंकि तुम उस बंदे को मारने जा रहे हो जिसकी वजह से तुम्हारी मॉम मरी है, जो जूलियन की बात कर रही थी। वहीं पर हम देखते हैं Stefan बोलता है मुझे तुम्हारा भी तो ख्याल रखना होगा। और तब बोलती है हाँ मैं अपना ख्याल तो रख लूंगी वैसे, बट मैं एकदम मोटी सी हो गई हूँ, मुझे अपना ध्यान रखना पड़ेगा, बट don't worry तुम्हारे पास ज्यादा इंपॉर्टेंट काम है, तुम उसको फोकस करके करो। और ये कहने के बाद फोन कट करती है। और वहीं पर हम देखते हैं बानी आ जाती है और बानी से बात करते हुए बानी बोलती है कि तुम एक तरह से मार्शमेलो ब्लड मिला के पीने लग रही थी रात के 2 बजे। और ये कहने के बाद बोलती है हाँ मुझे एक तरह से क्रेविंग हो रही थी, क्योंकि अब एक नहीं तीन तीन लोग इस बॉडी के अंदर हैं, उनको तो भूख लगती है। और ये कहने के बाद हम देखते हैं बानी सब कुछ संभालने के लिए रेडी थी।
और उसी मोमेंट पे अलारिक आ जाता है और अलारिक बोलता है तुम्हें एक तरह से क्लासेस के लिए चलना है ना, बेबी को कैसे केयर टेक केयर करते हैं वो वाली। और ये कहने को हम देखते हैं कैरोलाइन उसके साथ जाने लगती है और बोलती है कि तुम पूरा स्टोर एक तरह से संभाल लोगी। और ये कहने के बाद बानी बोलती है तुमने सब कुछ संभाल लिया है इस हालत में, तो मैं तो थोड़ा बहुत कर ही सकती हूँ। और ये कहने के बाद हम देखते हैं कि अलारिक और कैरोलाइन एक साथ बेबी सिटिंग मतलब बेबी को कैसे हैंडल करते हैं उन क्लासेस में जाना शुरू कर रहे थे। फिर हम देखते हैं बानी के बाद सीधा नोरा आ जाती है और बोलती है ये गिफ्ट मेरी तरफ से हैं उन छोटे बच्चों को जहाँ पर तुम डोनेट कर रही हो। और तभी हम देखते हैं बानी बोलती है इनको रख दो फिर। और तभी हम देखते हैं बानी के पीछे पीछे चलती रहती है और बानी को इरिटेशन होती है उससे। और तभी नोरा बोलती है मुझे एक तरह से यहाँ पर कैंपस में घुलने मिलने दो, शायद मैं कोई क्लास ज्वाइन कर लूँ, क्योंकि तुम्हें पता है मेरा ब्रेकअप हो चुका है और मुझे उससे बात नहीं करनी और मेरे माइंड को डाइवर्ट करना है। और तभी हम देखते हैं बानी इन सब चीजों से इरिटेट हो चुकी थी और वो बोलती है तुम तो हेरेटिक हो ना, इविल, मेरी हेल्प क्यों चाहिए, और लेटेस्टली जितना मुझे पता है तुमने मेरे दोस्त को एक तरह से किडनैप भी कर लिया था, तो मैं हेल्प क्यों करूं। और ये कहने के बाद बोलती है हाँ मुझे पता है मैं इविल हूँ, बट तुम्हें हेल्प करनी पड़ेगी क्योंकि मेरा एक तरह से ब्रेकअप हो चुका है और मेरा कोई नहीं है एक तरह से। और ये कहने के बाद हम देखते हैं बानी बोलती है ओके तुम ऐसे करो इन गिफ्ट्स को लो और लास्ट वाले कॉर्नर पे जचा दो जो बहुत दूर है। और ये कहने को उसको भागने मतलब दूर करने की कोशिश कर रही थी बार बार। फिर हम देखते हैं सेल्वेटोर हाउस के अंदर वैलरी जाती है और उसको देख के हम देखते हैं कि बहुत ज्यादा गुस्सा हो जाती है मैरी और बोलती है तुम यहाँ पर क्या कर रही हो। तभी वैलरी बोल रही जा रही हूँ, बस मेरा कुछ सामान था वो लेकर यहाँ से चली जाऊंगी हमेशा के लिए। और तभी हम देखते हैं मैरी बोलती तुम्हें नहीं लगता तुमने कुछ ज्यादा ही ड्रामा खड़ा कर दिया था जिसकी वजह से सब कुछ हुआ है। और तभी वैलरी बोलती है इसमें मेरी क्या गलती थी। और ये कहने के बाद मैरी बोलती है तुमने यही पॉइंट चुना स्टेफन की एक तरह से सिंपैथी लेने के लिए, सौ साल से तो तुमने कभी नहीं बताई हमें ये बात। और ये कहने के बाद वैलरी बोली मुझे सही टाइम चाहिए था और मुझे कोई टाइम और सपोर्ट की दोनों की जरूरत थी जो तब नहीं था। और ये कहने के बाद वहां से जाने की कोशिश करती है और तभी वो पूछते हैं कि तुमने उसको देखा क्या। और तभी वैलरी बोलती है किसकी बात कर रही हो तुम, और बोलती है मैं एक तरह से मैं नोरा की बात कर रही हूँ, तुमने क्या उसे देखा। और तभी वैलरी बोलती है नहीं मैंने नहीं देखा। और ये सुनने के बाद हम देखते हैं मैरी बहुत ज्यादा निराश हो जाती है। अब फिर हम कैरोलाइन को देखते हैं जो एक तरह से टीचिंग वाली क्लासेस में थी, बेबी को कैसे हैंडल करते हैं और क्या क्या न्यूट्रिएंट्स खाने चाहिए ये सब क्लासेस। और हम देखते हैं वो बोलते बोलते बीच में बहुत ज्यादा एक्साइटेड हो रही थी, जिसको देख के एक तरह से अलारिक उसे शांत करने की कोशिश कर रहा था। वहीं पर हम देखते हैं क्लास के बाद वो बोलती है अलारिक से कि इसमें मेरी क्या गलती है, हार्मोन अप्स एंड डाउन हो रहे हैं, मेरे एक तरह से एक्साइटमेंट बढ़ जाती है और एक तरह से एंगर भी बढ़ रहा है, तो मुझे शायद थोड़ा कंट्रोल करना चाहिए। तभी हम देखते हैं वो अपनी वैम्पायर हियरिंग से सुनती है, एक पेरेंट एक कपल वहां पर बात कर रहे थे और बोल रहे थे ये तो स्टूडेंट है ना विटमोर कॉलेज में और वो प्रोफेसर है, लगता है इसको अच्छे मार्क्स आ रहे हैं एक तरह से सब्जेक्ट में। और ये सारी बातें सुनने के बाद हम देखते हैं कैरोलाइन को गुस्सा आने लगता है और उसके हार्मोन अप एंड डाउन तो पहले ही थी, उसकी वैम्पायर जैसी आंखें होने लगती हैं और बोलती है कि आजकल की मॉडर्न सोसाइटी में क्या होता है, इन लोगों को थोड़ा मुझे बताना पड़ेगा पर्सनली कि मेरा एक बॉयफ्रेंड भी है और उसे इस बच्चे से कोई प्रॉब्लम नहीं है। और ये उसकी तरफ बढ़ने लगती है और तभी हम देखते हैं कैरोलाइन की आंखें देख के अलारिक उसे रोकता है और कहता है तुम्हारी आंखें कंट्रोल करो अपने आप पे। और तभी हम देखते हैं वो कंट्रोल करती है, लंबी सांसें भरती है और हम देखते हैं अलारिक उसे सीधा घर ले जाता है। अब फिर हम देखते हैं स्टेफन डेमन पहुंच चुके थे उस टाउन के अंदर जहां पर वो मारने जा रहे थे एक तरह के जूलियन को।
और बहुत लंबे टाइम से उसका पीछा भी कर रहे हैं। तभी हम देखते हैं इस टाइम पे Stefan तो पूरा तैयार होके आया है, बट डेमन बोलता है भाई मैं तेरी सिर्फ सपोर्ट करने के लिए आया हूँ, मुझे उस बंदे से कोई पर्सनल प्रॉब्लम नहीं है और मुझे माँ से कोई लगाव था ही नहीं। और ये कहने के बाद हम देखते हैं Stefan की देखते हैं विरवेन गन्स ये सब देखकर फिर भी डेमन बोलता है इतना सब कम पड़ेगा क्योंकि वो 500 साल पुराना है, तो उसे ज्यादा पावरफुल है और ज्यादा स्ट्रॉन्ग भी है, हम शायद गलत पंगा ले रहे हैं। बट ये कहने के बाद हम देखते हैं ढूंढते ढूंढते वो एक बार के अंदर जाते हैं और जैसे वो बार के अंदर जाते हैं हम देखते हैं लाशें बिछी पड़ी थी, हर किसी का सर कटे हुए थे और हर तरफ ही लाश लाश थी। और ये देखने के बाद समझ जाते हैं कि यहाँ पर जूलियन आ चुका है। तभी हम देखते हैं डेमन अपने भाई को फिर भी समझाने की कोशिश करता है और कहता है मैं चाहता हूँ जूलियन मर जाए, मुझे उससे कोई मतलब नहीं है, बट इसका मतलब ये नहीं कि हम भी मर जाएं, वो इतना शातिर है, ज्यादा पावरफुल है, हम उससे एक तरह से भिड़ नहीं पाएंगे इस मोमेंट पर, और तू इमोशनल मत हो और एक तरह से हमको यहाँ से चलना चाहिए और हर बार बार घूम के हम ये लाशें नहीं देखते बैठेंगे। और ये कहने को बोलता है नहीं मुझे तो बदला लेना है उससे, और एक तरह से गुस्सा हो जाता है। उसी मोमेंट पे हम देखते हैं वो वॉन वॉन से मैसेज करता है जो बानी है और उसको अपनी पूरी सिचुएशन बताता है। और ये सिचुएशन सुनने के बाद ही एक तरह से उसने मदद मांगी थी नोरा से। फिर हम देखते हैं बानी एक तरह से बातचीत करने लगती है और एक तरह से इंटरेक्शन करना स्टार्ट कर देती है नोरा के साथ, शायद उसे कुछ पता करना है। तभी हम देखते हैं बोलती है तुम इस प्रोफेसर को चुनना, इसको मत चुनना, ये सब एडवाइस देने लग जाती है। और ये देखने के बाद नोरा बोलती है मैं कल पैदा नहीं हुई थी, मुझे पता है तुम्हें मुझसे कोई काम है, बताओ क्या काम है। और ये कहने के बाद बानी बोलती है चलो तो तुम बताना चाहती हो तो बता सकती हो, मुझे एक सिटी के बारे में पता कर रहा था जिसका नाम है सनबेरी। और ये सुनने के बाद हम देखते हैं नोरा थोड़ी हैरान थी। और ये पता करने के बाद पता चलता है कि जो सनबर्ड सिटी है वो उसकी नेटिव प्लेस है एक तरह से जूलियन की, और वहां पर वो अकेला नहीं लड़ता है बल्कि अपनी पूरी टीम के साथ लड़ता है। और ये सुनने के बाद अब बानी हैरान हो रही थी। तभी हम देखते हैं डेमन और Stefan बहस कर रहे थे और Stefan बोलते तुम ऐसे कैसे हो सकते हो भाई डेमन, एक तरह से तुम्हें अपने खुद के ब्लड एंड फ्लैश, एक तरह से तुम्हारी मॉम के लिए कोई फीलिंग ही नहीं है, और क्या तुम्हें बाद में पता चलने वाला है, अभी तुम एक तरह से ट्रामा में हो। और ये कहने के बाद डेमन बोलता है मैं किसी ट्रॉमा में नहीं हूँ, मुझे कोई मतलब नहीं है क्या हो रहा है क्या नहीं, और मुझे कोई इंटरेस्ट ही नहीं अपनी मॉम की बात सुनने में। और तभी हम देखते हैं बाहर के अंदर दारू पीते हुए अंदर आ जाता है जूलियन, और ये देख के दोनों भाई हैरान थे। तभी हम देखते हैं कि वो अंदर आ जाता है और बोलता है बॉयज बहुत बेकार टाइम चल रहा है, एक हफ्ता हो चुका है मैं उसको भुला नहीं पा रहा हूँ, हमारे पे क्या बीतती थी, हमारी जिंदगी खराब हो गई। और तभी Stefan उठ के खड़ा होता है और बोलता है तुम पे क्या बीती ऐसी और जो तुम ऐसे कहने लग रहे हो। और ये कहने के बाद बोलता है तुम्हें नहीं पता, शायद तुम भूल गए होगे, एक तरह से तुम्हारी मॉम मरी थी और मेरी जिंदगी का प्यार। और ये कहने के बाद हम देखते हैं Stefan को गुस्सा आता है और बोलता है कि वो तुम्हारी कुछ नहीं लगती थी। और ये सुनने के बाद हम देखते हैं बोतल तोड़ता है और कहता है वो मेरी जिंदगी थी, वो मेरे लिए सब कुछ थी। और ये कहने के बाद गुस्सा हो जाता है और बोलता है गलती तुम्हारी होगी अगर उसकी डेथ हुई है तो, मेरी नहीं। और एक तरह से गुस्सा हो जाता है और बोलता है मेरी पूरी जिंदगी तुमने एक तरह से खराब कर दी है। तभी हम देखते हैं कि वो तलवार निकाल देता है जिसके ऊपर वो क्रिस्टल लगा होता है phoenix stone वाला। और तभी हम देखते हैं बोलता है ये इसके बदौलत मैं एक तरह से सौ साल जहन्नुम में रहा हूं। हर दिन एक तरह से मेरी सबसे बड़ा प्रॉब्लम थी, बट लिली एक सहारा थी, मेरी एक उम्मीद थी, और वो भी खत्म हो चुकी है। तुम्हें पता है जब मैं स्टोन के अंदर सौ साल तक था मेरे साथ क्या क्या बीती, हर गलती जो मैंने जिंदगी में की है मैंने वो सब देखा है एज अ गिल्ट। हेल्थ से भी खतरनाक चीज थी ये, बट मुझे लिली ने बचाए रखा। अब देखता हूं कि तुम में से कौन सा जाता है इसमें से पहले, क्योंकि ये जिस तरह लगेगी तुम्हारी दिल पे, तुम्हारी आत्मा इसके स्टोन के अंदर कैद हो जाएगी। और बॉयज जो जो तुमने गलत काम किया है ना, तुम लाइफ टाइम में वो सारे तुम्हारे साथ फिर से होंगे, जिससे कि तुम्हें गिल्टी फील होना पड़े। तभी हम देखते हैं उसी मोमेंट पे नोरा बानी को साफ साफ बता देती है कि तुम्हें नहीं जाना चाहिए सनबेरी टाउन में, और वहां पर तुम नहीं जीत सकते हो किसी भी हालत में जूलियन से। उसकी वहां पर वो अकेला नहीं खेलेगा बल्कि उसकी एक टीम होगी। और ये कहने के बाद हम देखते हैं बानी सीधा मैसेज करती है डेमन को, और डेमन मैसेज पढ़ता है और एकदम चाल चलने की कोशिश करता है। बट तभी हम देखते हैं कि इस मोमेंट पर जूलियन ने अपने लोगों को वहां पर बुला दिया था और बोलता है कि मैं इन सबकी जान बचाई है और इन सबको टर्न किया है और ये मेरे वफादार हैं। और पांच छह लोग वहां से आते हैं, दोनों साइड से घेर लेते हैं। और ये देखने के बाद हम देखते हैं कि इस मोमेंट पे भी स्टेफन लड़ने के लिए तैयार था और कहता है मैं लड़ने के लिए अभी भी तैयार हूं, आजा जूलियन। और ये कहने के बाद हम देखते हैं कि इस टाइम पे डेमन दिमाग से खेलता है, तुम्हारी लड़ाई है स्टेफन, तुम लड़ना जूलियन लड़ना, मुझे कोई मतलब नहीं है। तो तेरे लिए तेरी माँ मरी है, उसके लिए उसकी लवर मरी है, मुझे कोई मतलब नहीं है, बट थिंग is मैं मेरे भाई को बचाऊंगा। और तभी हम देखते हैं दो एक तरह से ग्रेनाइट फेंकता है और वहां से वो जैसे ही फटते हैं अपने भाई को लेके वहां से भाग जाता है। अब फिर हम देखते हैं डेमन अपने भाई को वहां से ले जाने की कोशिश करता है, वहीं पर स्टेफन बोलता है अगर हमने उसको नहीं मारा तो हमारी जिंदगी में वापस आ जाएगा। और तभी हम देखते हैं कि डेमन बोलता है ऐसा कुछ नहीं होने वाला है, ये सिर्फ तेरा वहम है, हम यहाँ से चले जाएंगे और लिली के रिग्रेट में मरता रहेगा, और मैं यहाँ से जा रहा हूँ क्योंकि मुझे अभी मरने का कोई शौक नहीं है, और हम दो हैं वो इतने सारे हैं, तुम पागल हो गए हो क्या। और तभी हम देखते हैं बार बार स्टेफन उससे कह रहा था और कह रहा था कि तेरे को कोई रिग्रेट नहीं है हमारी माँ मरने का, और कोई तुझे गम भी नहीं है। और ये कहने को बोलता है मुझे कोई मतलब नहीं है उससे, और कोई भी चीज हो मुझे कोई मतलब नहीं है किसी से भी, और मैं यहाँ से जा रहा हूँ, अगर तुझे साथ चलना तो गाड़ी में चल, वरना तू कैसे भी आ, मुझे कोई मतलब नहीं है। और ये कहने के बाद स्टेफन बोलता है एक तरह से जाते हुए डेमन से, तू इसलिए जा रहा है ना क्योंकि मॉम ने तुझे नहीं चुना वैलरी के बदले, और तुझे उस चीज के लिए बुरा लग रहा है। और ये कहने के बाद डेमन बोलता है मुझे किसी से कोई मतलब नहीं है और मैं यहाँ से जा रहा हूँ, और वहां से चला जाता है। फिर हम देखते हैं डेमन भी वापस आने लगता है और स्टेफन अलग आ-, आने लगता है, और स्टेफन के पास आती है वैलरी की कॉल, और वैलरी बोलती है प्लीज तुम कह दो कि तुम उसको मार के आ चुके हो और ये गुड न्यूज देने के लिए फोन किया है। और ये कहने के बाद स्टेफन बोलता है ऐसा कुछ नहीं हुआ पाया है और हम एक तरह से भाग के आ गए हैं, इसलिए मुझे बहुत ज्यादा गुस्सा भी आ रहा है और हम एक तरह से हार गए हैं। और ये कहने के बाद बोलती कैसे हार सकते हो, मुझे जाना चाहिए था तुम्हारे साथ, बेटर होता, मैं ज्यादा पावरफुल होती और शायद कुछ तो हो सकता था, उसको मार तो सकते थे। और ये कहने के बाद बोलता है अभी भी हम हारे नहीं है और हम मार सकते हैं कि उसको, एक चीज चाहिए, तुम मुझे बता सकते हो कि मैरी लुइस कहाँ है। और ये कहने के बाद हम देखते हैं कि उनके पास एक और प्लान था और शायद ये मैरी लुइस को किडनैप करने वाले हैं। अब फिर हम देखते हैं बानी इस टाइम थी नोरा के साथ और बच्चों को गिफ्ट देने लग रहे थे, और वहीं पर हम देखते हैं नोरा को बार बार मैरी की याद आने लग रही है और वो एक तरह से बारबी डोल देखने के बाद भी उसको याद आ रही है। और ये कहने के बाद बानी बोलती है तुम्हारा ब्रेकअप हो चुका है, तुम्हें मूव फॉरवर्ड होना चाहिए अपनी लाइफ में और पुरानी बातों को भूल जाना चाहिए, तुम्हें पता है वो वापस नहीं आने वाली अब, तो अपनी लाइफ में थोड़ा मूव फॉरवर्ड हो और अपने आप को उससे भुलाओ। और तभी हम देखते हैं बार्बी डॉल उससे छीन लेती है और कहती है सोचो मर गई तुम्हारे लिए। और तभी हम देखते हैं पीछे मैरी खड़ी थी दूर और कहती है मैं मरी नहीं जिंदा हूँ। और ये देखने के बाद बानी पीछे देखती है और एकदम चुप हो जाती है। और तभी हम देखते हैं कि अब मैरी नोरा को बुलाती है कुछ बात करने के लिए। फिर हम देखते हैं उसी मोमेंट पे अब मैरी बोलती है तुम्हें मुझसे माफी नहीं मांगनी चाहिए कि तुमने एक तरह से वो रिंग वापस कर दी और तुम यहाँ पर आ गई। और ये कहने के बाद हम देखते हैं नोरा को गुस्सा आता है और बोलते हैं किस बात की माफी, एक तरह से लिली मर चुकी है, वो रिंग भी तुझे जूलियन ने दी थी, मैं तुझ पर यकीन कैसे करूं। और ये कहने के बाद मैरी को और गुस्सा आता है और कहती है अगर लिली की डेथ हुई है तो सिर्फ वो वैलरी की वजह से हुई है और इसमें उसकी कोई गलती नहीं है, ऊपर से खुद जूलियन भी बहुत ज्यादा दुखी है और तुम ये बात नहीं समझ रही हो, और तुम ऐसा करो इन सब चीजों को छोड़ो, मुझे भी छोड़ दो, एक सब चीजों को छोड़ दो और प्लीज घर चलो, मैं अकेली लड़ लड़ के भी थक चुकी हूं अब। और ये कहने के बाद हम देखते हैं कि नोरा साफ मना कर देती है। और ये देखने के बाद मैरी को गुस्सा आता है और बोलती है कि तू अपने दुश्मनों के साथ दोस्ती कर रही है, यहाँ के ह्यूमन बनने के लिए आई है। और तभी हम देखते हैं नोरा को और गुस्सा आता है और कहती है कि तू मुझे क्या फॉलो करने लग रही है। और तब मैरी बोलती है हाँ पहले दिन से फॉलो करने लग रही हूँ और तू क्या ह्यूमन बनना चाहती है। और तभी हम देखते हैं नोरा बोलती है सिंपल नॉर्मल लाइफ जीनी है मुझे, मुझे डर नहीं लगता दोस्त बनाने से, मैं तुम्हारे जैसी नहीं हूँ मैरी, तुझे ना दोस्त बनाने ना कुछ, और तुझे सिर्फ अकेला रहना है, हमको थोड़ा डेवलप होना पड़ेगा टाइम के हिसाब से। और ये कहने के बाद मैरी बोलती है लास्ट टाइम मैं डेवलप हुई थी तुमसे दोस्ती करके। और ये कहने के बाद वहां से चली जाती है। और हम देखते हैं कि अब नोरा को भी बुरा लग रहा था। फिर हम देखते हैं कैरोलिन घर पे आ चुकी थी। घर पे आने के बाद बहुत ज्यादा गुस्से में थी क्योंकि लोग इतने सारे ताने कस रहे थे टीचर और स्टूडेंट के रिलेशनशिप से। और वहीं पर हम देखते हैं उसको अलारिक बोलते हैं शांत हो जाए, पुरानी बातें लोग कह के भूल जाएंगे, उनको क्या पता रियलिटी क्या है। और ये कहने के बाद बोलती है कि कोई नहीं, अब मुझे एक तरह से रिलैक्स होना है, और ब्लड बैग से ब्लड पीने लगती है। वहीं पर अलारिक बोलता है मुझे भी ड्रिंक की जरूरत है आज के दिन के बाद। और जैसे अलारिक ड्रिंक करने लगता है वो देख के समझती है कि एक तरह से ब्लड भी उसके लिए अल्कोहल जैसा ही है। और तब बोलती है शायद मुझे नहीं पीना चाहिए, बच्चों के लिए हार्म हो सकता है। और तभी अलारिक बोलता है ऐसा कैसे हो सकता है, ब्लड तुम्हें जरूरत है तुम्हारी। और ये कहने के बाद बोलता है तुम पी सकती हो। बट तभी हम देखते हैं अलारिक बोलती है तुम्हें क्या पता, मुझे क्या पता है, पहली बार हो रहा है ऐसा कुछ, तो मुझे इसके बारे में कोई इन्फॉर्मेशन ही नहीं है और मुझे टेंशन हो रही है बच्चों के लिए। तभी हम देखते हैं अलारिक आगे बढ़ता है और बोलते हैं तुम टेंशन मत लो, तुम जब से ये न्यूज सुनाई है तुमने मेरी एकदम जिंदगी अमेजिंग कर दी है और मेरी खुशियां भर गई हैं पूरी जिंदगी में। और ये कहने के बाद हम देखते हैं वो बहुत ज्यादा गुस्सा होने लग रही थी और कैरोलिन बोलती है प्लीज मुझसे बात मत करो, प्लीज मुझसे बात मत करो। बट तभी हम देखते हैं कि अलारिक बोले जा रहे हैं बोले जा रहे हैं और तब हम देखते हैं अब कैरोलिन को गुस्सा आता है, सीधा गर्दन पकड़ के दीवार में लगाती है अलारिक को और फिर एकदम छोड़ देती है और कहती है मैं कंट्रोल नहीं कर पा रही हूँ अपने ऊपर, और कहती है मुझे प्लीज बाहर वॉक के ले जाने दो, और ये कह के वहां से चली जाती है। अब फिर हम अगले सीन में मैरी को देखते हैं जो बार में बैठी हुई थी अभी भी विटमोर कॉलेज के, और बहुत ही ज्यादा गुस्सा हो रही थी स्टाफ के ऊपर। और वहीं पर हम देखते हैं Stefan आ जाता है और Stefan को देख के बोलती है तुम्हारे कितनी बेकार टाइम है, तुम इस टाइम पे यहाँ पर आए हो, मेरा मूड ऑफ है, मुझसे दूर चले जाओ तो बेटर है। तभी Stefan बोलता है मैं समझ सकता हूँ शायद तुम्हें नोरा नहीं बात मान रही होगी, बट तुम्हें मेरी बात सुननी चाहिए इन चीजों में। और ये कहने के बाद मैरी बोलती है मुझसे दूर रहो तो बेटर है, तुम्हें पता है ना मैं एक हेरेटिक हूँ। और ये कहने के बाद Stefan बोलता है तुम्हें पता हो जब मेरे पास भी एक हेरेटिक है तो तुम्हें सावधान रहना चाहिए। तभी हम देखते हैं पीछे से एकदम वैलरी खड़ी थी और सामने आ जाती है, उसको इंजेक्शन मारती है व्रिवेन का और उसे बेहोश कर देती है। तभी हम देखते हैं स्टेफन उसकी फोटो खींचता है और कहता है कि मैं तुम्हारे पास तब आऊंगा जब मैं जूलियन को मार दूंगा। और ये कहने के बाद वहां से चला जाता है और बोलता है इसका ध्यान रखना कि उठे ना। और ये कहने के बाद वहां से चला जाता है और वैलरी ध्यान रख रही थी मैरी का। अब फिर अगले सीन में हम नोरा को देखते हैं जो बहुत ही ज्यादा उदास थी और अभी बानी के रूम में बैठी थी और बानी वहां पर आती है और बोलती है यहाँ पर क्या हुआ और तुम इतनी निराश क्यों हो। और ये कहने के बाद बोलती है मैरी ने मुझे एक तरह से चैरिटी बॉक्स बोला जो लोगों को गिफ्ट पकड़ाती रहती है और उसकी खुद की कोई लाइफ नहीं है। और ये कहने के बाद बानी बोलती है क्वेश्चन पूछू बुरा मत मानना, तुम्हें उसमें क्या अच्छाई लगी जिसलिए तुमने उसको एक्सेप्ट किया एज योर पार्टनर। मानती हूँ शक्ल अच्छी है, ऐसे लगता है ब्लॉन्ड एंजेलिना जोली है, बट उसके सिवाय क्या। और ये कहने के बाद हम देखते हैं नोरा बोलती है मुझसे बहुत काइंड है और वो केयर करती है। और ये कहने के बाद बानी बोलती है सारी बातें सही है बट वो सिर्फ तुम पे लागू होती है, तुम्हारी केयर करती है, तुमसे काइंड है और बाकियों से नहीं है, यही फर्क है। और ये कहने के बाद बोलती है यही तो बात है, शायद उसने मुझे स्पॉइल कर दिया क्योंकि वो हर चीज पे मेरी केयर करती है बिना कुछ मांगे, वरना सब लोग बराबर में कुछ मांगते हैं। और ये कहने के बाद हम देखते हैं बानी उसे समझाती है कि तुम मूव फॉरवर्ड हो सकती हो और उसको थोड़ा टाइम दो, शायद वो भी सही हो जाए। तभी हम देखते हैं इस टाइम पे नोरा के पास एक मैसेज आता है जिसमें लिखा था कि मैरी को किडनैप कर लिया गया है। और ये देखने के बाद अब उसको बानी पे गुस्सा आता है और बोलती है तुम सारे दोस्त एक जैसे हो और तुम्हारी कोई मिली भगत है। और तभी हम देखते हैं वो साइफन कर लेती है बानी का सारा मैजिक और उसे बेहोश करके वहां से चली जाती है। फिर अगले सीन में हम देखते हैं सेल्वाटोर हाउस के अंदर डेमन अपनी मोम की जितनी भी चीजें हैं उनको जलाने लग रहा है। बट तभी हम देखते हैं घर के अंदर जूलियन आता है और जूलियन को देख के बोलते हैं तू इतनी जल्दी आ गया। और ये कहने को बोलता है हाँ आना पड़ा, वो कहाँ पर है। और ये कहने को डेमन बोलता है वो कौन, मुझे नाम तो बता। और वो बोलता है मैरी कहाँ पर है, उसको किडनैप कर लिया है। और ये कहने के बाद हम देखते हैं डेमन थोड़ा प्राउड फील करता है और कहता है मेरे भाई ने किडनैप किया, मुझे नहीं पता उसके बारे में, चलो उसमें गट्स तो आए करने के। और तभी हम देखते हैं जूलियन गुस्सा हो जाता है और बोलता है कि तुम ये सब क्या कर रहे हो, तुम्हें एक तरह से वापस करना पड़ेगा वरना देखना मैं तुम्हारा क्या हाल करता हूँ, वैसे मेरे पास ये सोर्ड है। तभी डेमन बोलता है भाई मेरी तेरे से कोई दुश्मनी नहीं है, एक तरह से तेरे और स्टेफन के बीच में लिली को लेके पंगा है, मुझे तो कोई मतलब ही नहीं है, लिली हो या फिर स्टेफन का बच्चा हो मुझे कोई मतलब नहीं है, तुम आपस में एक तरह से सुलट लो और मुझे डिस्टर्ब मत करो। तभी हम देखते हैं ये कहने के बाद बोलता है हाँ मुझे याद आ गया, तू डेमन है ना जिसको अपनी माँ से कोई प्यार ही नहीं है। और ये कहने को डेमन बोलता है बिल्कुल भी नहीं है। और तभी हम देखते हैं ये कहने के बाद जूलियन बोलता है इसीलिए तो अपनी माँ बाप के सारे कपड़े जला रहे हैं जिससे कि तेरे पास कोई मेमोरी ना हो। और ये कहने के बाद बोलता है मुझे मेमोरी रखनी नहीं है ना। तभी हम देखते हैं जूलियन को गुस्सा आ जाता है और बोलता है अगली बार से कभी भी लिली की डिसरिस्पेक्ट मत करना, मैं बता रहा हूं तुम्हें, वो तेरी वजह से एक तरह से मरी है, वरना अगर तुझे चूज ना करती तू मरता वो बेटर था। और ये कहने के बाद डेमन बोलता है डोंट वरी, अगर मेरे पास ऑप्शन होता तो मैं मेरी माँ को ही मार देता। और ये कहने के बाद हम देखते हैं कि अब जूलियन को उस पर गुस्सा आने लगा था और उससे लड़ने लग जाते हैं दोनों। तभी हम देखते हैं स्टेफन आता है और अपने भाई की जान बचाता है, वरना हम देखते हैं जूलियन उसको लगभग वो स्टेक मारने वाला था और तभी हम देखते हैं जूलियन वहां से भाग जाता है। फिर हम देखते हैं कैरोलाइन को जो एक तरह से सेमेट्री में अकेली जा रही थी और वहां जाके अपनी मोम की कब्र के पास बैठ जाती है और बहुत ज्यादा इमोशनल हो जाती है और कहती है आपके बगैर में मेरा पहला क्रिसमस होगा और इतना सब हो चुका है, मैं सबको बता बता के थक चुकी हूँ, बट फिर भी आपको एक और बार बता देती हूँ कि मैं एक तरह से प्रेग्नेंट हूँ, ये बच्चे मेरे ना होते हुए भी मुझे इनकी टेक केयर करनी पड़ेगी और I am happy कि मैं इनकी टेक केयर कर सकूंगी, बट मुझे आपकी बहुत याद आ रही है और मैं आपको बहुत बहुत ज्यादा मिस कर रही हूँ क्योंकि मैं अब अकेली पड़ चुकी हूँ। सब है मेरे पास बट स्टिल अकेलापन लगता है आपके बगैर। और ये कहने के बाद इमोशनल होकर वहीं पर बैठ जाती है स्नो के टाइम पे, और आज क्रिसमस का दिन था। अब फिर हम देखते हैं डेमन और Stefan गुस्से में थे दोनों भाई और सीधा पहुंच जाते हैं जहां पर अभी जूलियन था। और हम देखते हैं जूलियन बोलता है तुम मेरा पीछा करते हो यहाँ भी आ गए। और तभी हम देखते हैं दोनों भाई जूलियन पे अटैक करने वाले होते हैं और तभी जूलियन बोलता है पहले मैंने तुम दोनों को इसलिए नहीं मारा क्योंकि मैं तुम्हारी माँ की रिस्पेक्ट करता हूँ, बट अब तुम दोनों को ही मार डालूंगा। और ये कहने के बाद हम देखते हैं उन तीनों के बीच में थोड़ी लड़ाई सी शुरू हो जाती है और यहीं पे हम देखते हैं कि जूलियन उन दोनों पे हावी पड़ता है क्योंकि वो 500 साल पुराना वैम्पायर था और बहुत ही ज्यादा पावरफुल था। तभी हम देखते हैं उनकी लड़ाई बहुत तेज होने लगती है और लगभग मार ही देने वाला होता है डेमन को, बट तभी Stefan उस पर एक तरह से रिवेन की इंजेक्शन फेंकता है और हम देखते हैं किसी भी तरह करके वो डेमन को एक तरह से मार देता है स्टेक। और ये देख के Stefan बिल्कुल हैरान हो जाता है और डर जाता है और हम देखते हैं जूलियन वहां से भाग जाता है करके। और ये सब देख के Stefan तो बिल्कुल हालत खराब हो चुकी थी और डेमन की एक तरह से आत्मा को एब्जॉर्ब कर लिया तो उस तलवार ने। और हम देखते हैं कि डेमन की आत्मा हेल के अंदर पहुंच चुकी है, जो क्रिस्टल है फिनिक्स क्रिस्टल उसके अंदर। फिर हम देखते हैं वैलरी एक तरह से ध्यान रखने लग रही थी मैरी की बॉडी का, बट तभी हम देखते हैं उसको कोई आवाज आती है और ये देखने के लिए जैसे वो बाहर जाती है हम देखते हैं कि मैरी की बॉडी गायब हो जाती है और ये देखने के बाद बहुत बुरी तरह से घबरा जाती है। और हम देखते हैं कि वो कॉन्टेक्ट करने की कोशिश करती है Stefan को। उसी मोमेंट पे हम देखते हैं कि कैरोलिन घर पे पहुंचती है और डेमन की हालत देखने के बाद Stefan से बोलती है वैलरी को बुलाओ, उसको जल्दी सही करना है। और तभी Stefan बोलता है अब तो लेट हो चुकी है और एक तरह से कोई अब नहीं निकालना जा सकता जब तक phoenix stone नहीं मिलेगा हमें, जो हमारे पास अभी है नहीं। और ये कहने के बाद टेंस हो जाता है और ये सोचते सोचते वो कहने लगता है कि भाई डेमन है ये, इसके जिंदगी में कितने सारे गिल्ट और प्रॉब्लम्स रहे होंगे, इन सबको ये phoenix stone एक तरह से उसके लिए प्रिजन वर्ल्ड बना देगा जिससे उसको बहुत प्रॉब्लम होने वाली है। तभी हम देखते हैं कि अब डेमन अपने प्रिजन वर्ल्ड में है जहां पर एक वॉर चल रही है 1800s की, जहां पर वो एक सोल्जर था और हम देखते हैं कि वहां पर उसको गन लगी हुई है और चारों तरफ बमबारी हो रही है और ये देख के वो थोड़ा डरा सहमा हुआ है और उसे कुछ समझ नहीं आ रहा है। तभी हम देखते हैं प्रेजेंट टाइम में वापस आ चुके हैं और वहां पर और तभी कैरोलाइन बोलती है कोई नहीं होगा कि हम सब कुछ संभाल लेंगे। और ये कहने को हमको पता चलता है कि उस कमरे के अंदर कोई और भी गायब खड़ा था, वो कोई और नहीं नोरा थी। और नोरा वो बड़ा सा तलवार लेके फिर आती है और बोलती है शायद तुम हेल्प ना कर पाओ Stefan. और तभी वो चाकू फिर से एक तरह से Stefan को मारती है वो सोर्ड, और मारने के बाद हम देखते हैं Stefan की आत्मा भी एक तरह से phoenix stone के अंदर चली जाती है और यहीं पर यह एपिसोड खत्म हो जाता है। तो guys I hope you like this episode, अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना। मिलते हैं अगले एपिसोड में, तब तक के लिए बहुत सारी स्टोरीज है। दोनों भाई जा चुके हैं एक तरह से प्रिजन वर्ल्ड के अंदर जो phoenix stone के अंदर है। वहीं पर हम देखते हैं उन पे क्या क्या चीजें बीतती है वो अगले एपिसोड में पता चलेगा। और जूलियन कितना पागल हो जाएगा लिली की मौत पे।
और लिली कितनी अपने बेटों से प्यार करती थी या जूलियन से, वो सब पता चलेगा अगले एपिसोड में। तब तक के लिए लाइक शेयर सब्सक्राइब करो। मिलते हैं अगले एपिसोड में। Take care, bye bye, tata, sayonara.